हलो एब्रिवान, वेलकम टू मेंटी मोडूल आजी रो क्लास रे आमें डिस्कसन करीबा ट्रांस्पिरेशन रो बोथ कंसेप्ट आउ तास होईता MCQ अन्या सबु चेप्टर लाइक बियलोजिकल एडप्टेशन एमंग लिविंग बिंग्स आउर एस्पिरेशन रो इम्पोर्टन MCQ मौ अल्लेडी आमा चैनल ले प्रोभाइट करीशार छी आपन जो देजाए वीडियो देखी ना हांती देन चैनल ले प्लेश्ट को जीबे सेठारे गुटे प्लेश्ट होची जेटी एन ओटी इटी साइन्स कांटेंट सेठारू आपना सबो वीडियो पाई जीबे ओटी इटी टाइम ले मध्यों आमें सबो चैप्टर इम्पोर्टन MCQ डिसकासन करी थी ले तो से सबो कांटेंट आपना सेई प्लेश्टे पाई जीबे ता ट्रास्पिरेशन ओटे टापिक जोड़ा की बूकरे एत्ते डिटेल्स रे नाही बूकरे जहाबियो ची अबाउट ट्रास्पोर्टेशन ता सेथी पाई मोभाविली आमें फर्स्ट एर कांटेंट कवर करीबा देन आमें MCQ डिसकासन करीबा ता पुरबर जोदी आपण माने चेनले न्यू देन प्ली चेनल को सब्सकाइब करी पाखरती पाई बेल आइकन को अन करी की रखनतु फडरे आगको असत बास अबो वीडियो रो नोटिफिकेसन आपणे प्रथमे पाई पारीबे आउ एजार जोदी आपणा आमा टेलिग्राम चेनल जोईन करी नाहती देन जोईन करी ने आँटो एई वीडियो रो पीडियाइब बाक्की सबु अन्या सबु जो MCQ सामें डिसकासन कोरशे तार पीडियाइब मध्यो आपणा सेथार आदो एभेल करी पारीबे तो जालां तो डेरी ना करी ख्लास्टि को सथार्ट करी वा फांस्ट अपल हुआथी ट्रांस्पिरेशन एटा देखने तो एटा होची गोटे प्लांट देन प्लांट ओ एटा होची लीपज एटा होची स्टेम пред एटा होची तर रोर्स इत रूट्स है, ईट रूट्स है, अच्छी बटते। है रूट्सु March was heartbeat, जीविड भीड रूट्स सेयर ग। टलन अच्छी मेर livre isוכt रूट्स है इस वाटर प्रेजों अची तो निवाटर प्लाइन अब्जब वाटर आउधर जाए ले वाटर प्लांट अधर पार्स को जाए थाएं वाटर ए ट्रांस्पोर्टेशन हाई थाएं टें ज्यती कि वे या र वाटर एप्जब करें प्लान तार आंवली 1 to 2% ही बाकी सबु जो रेश्ट वाटर अहिला 98-99% यह सबु वाटर भैपर फिर्म रे प्लांट रो लोश ही थाई तो ट्रांस्पिरेशन आमें कहा को कही बाँ तो एठरे अरे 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 अ आमें कहीबा ट्रांस्पीरेशन देन आमें देखीबा टाइप्स ट्रांस्पीरेशन और टाइप्स ट्रांस्पीरेशन आरब मैं लिए थी टाइप्स तो फर्स्ट उची स्टोमाटल ट्रांस्पीरेशन देन क्यूटिकुला ट्रांस्पीरेशन then another one is lenticular transpiration the first one में देखी बा stomatal transpiration the lips रे जो small pores थाए तको stomata को हाजाए suppose यहीटा कोड़े lips the lips रे small small pores थाए तो सहीटा होची stomata transpiration occurs through stomata is called stomatal transpiration the stomata थ्रूरे जो transpiration ही थाए तको आमें stomata transpiration कहीबा the stomata constitute the major pathway through which 90% of water vapor is lost by the aerial part of plant the stomata transpiration रे 90% water vapor रा लोस ही थे आने 90% water रो transpiration है थाए थाए थ्रू स्टोमाटा ताड़े लेखा है ची stomata विसरे the stomata र माइनूट फोर्स found on the epidermis between two guard cells guard cell रे जो epidermis थाए सेथाल स्टोमाटा देखेवा को मिले तन इस स्टोमाटा एलाओ water vapor to escape through them into the atmosphere stomata are found on leaves stomata leaves रे भी थाए young stem रे भी थाए flowers रे भी थाए और fruits रे भी थाए these are minute pores ताई ठाई देची isobilateral leaves रे stomata equally distributed थाए बोथ ओपर पाट रे एंड लोईर पाट रे but in dorsi ventral leaves they are found on the lower surface only ता कणा में ठेची रे देखी ले transpiration occurs थ्रू जदि stomata through a transpiration हो ची ताको आमें कहीबा stomatal transpiration stomatal transpiration रे 90% water vapor lost हो ची then आमें देखीबा cuticular transpiration the loss of water vapor through the cuticle or cuticular surface of the plant part is called cuticular transpiration the water vapor और जदि loss हो ची through cuticles then आमें ताको कहीबा cuticular transpiration और cuticular transpiration रे water loss हो ची थाए around 3-10% ठीक हो ची अब जदि plant harvestious हो ची थी थी भा then जो plant माने मैं ली moist steady places रे grow करसां थी tankara cuticle बहुत थीन थाए और constitute up to 50% of transpiration harvestious plant रे 50% water transpiration हो ची थाए through cuticles then आमें देखिबा lenticular transpiration again transpiration occurring through lenticel is called lenticel transpiration जदि transpiration lenticels दोवारा हो ची आमें दाको कहेबा lenticel transpiration ठीक हो ची then next ये lenticel is a porous tissue consisting of cells having large intercellular of cell having large intercellular space lenticel are formed in the peridorm secondary thickened organ and on the bark of perineal dicot stem and roots during secondary growth the lenticels मेली form है थाए in the peridorm secondary thickened organ तास है थाए on the bark of perineal dicot stem and roots during secondary growth A dimerale lenticel form है थाए it constitute only 0.5% of the total transpiration transpiration रो total total transpiration only 0.5% transpiration है थाए lenticular transpiration ठीक हो ची water vapor loss है थाए through lenticular transpiration then आमें देखिवा factors को को factor affect करी था rate of transpiration परे there are various factors affecting the rate of transpiration in plants they are mainly environmental factor and plants factor environmental factor जाऊची light then temperature then wind then humidity of surrounding air then soil condition एती अव plant factor जाऊची area of transpiring surface then thickness of cuticle location of stomata number of stomata root and shoot ratio तो तो फर्स्ट आमें देखिवा environmental factor तो environmental factor ये फर्स्ट आसुची light light इचे essential factor ठीक है छी since it plays an important role in opening and closing of stomata light होज़ गोड essential factor because it plays an important role in opening and closing of stomata एटी देकन तो stomata remains open in the light and close in the dark during day time और जिते बिली lights थाए sunlight थाए जिते बिली stomata mainly open थाए और close थाए during night hence the rate of transpiration is higher in stronger intensity of light and lower in the dark the light intensity जदी stronger थीब rate of transpiration मादे higher होई increase होब और stomata close during night then rate of transpiration decrease हब तो मैं ली एटा जो जिरोफाइटिक प्लांट थाए सथर यापन जाएं जोटी water रोशटेज ही थाए तो due to shortage of water they lost less amount of water तो सेमाने water loss को decrease करिवा पाए ताँ जिरोफाइटिक स्टोमाटा जदी उपन हुए then less transpiration हुए and they prevent the loss of water manly in जिरोफाइटिक प्लांट then next मैं देखिवा temperature rate of transpiration is directly proportional to temperature जदी high temperature हब rate of transpiration मध्य increase हब आउज low temperature हब transpiration rate decrease हब जदी अंधारिया भी थी बाँ जदी temperature हई अछी ता से time rate rate of transpiration increase हब due to high temperature further high temperature कच heating and lower the humidity of the environment enhancing transpiration अजी temperature low रहुची transpiration rate decrease हब light intensity रूभी जदी temperature अधिकर अछी then transpiration rate अधिकर हई बाँ temperature जदी less अछी temperature decrease हुए transpiration rate मध्य decrease हब then आमे देखिबा wind wind increase the rate of transpiration by removing saturated air from around the transpiring organ ता wind मध्य rate of transpiration कु increase करी थाई by removing saturated air saturated air कु remove करी transpiration rate कु increase करी थाई however high wind velocity जदी wind of velocity around 40 to 50 km per hour हला it decrease the rate of transpiration by closing the stomata stomata closes जबा आव transpiration rate decrease हब then humidity of surrounding air high humidity of surrounding air decrease the rate of transpiration as it reduce the diffusion of vapor from intercellular space हब humidity high रहिला then transpiration rate decrease हब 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 humidity low रहिला then transpiration rate increase हब then soil condition since transpiration depends on the rate of absorption water from the soil the condition of soil like the soil dry moist wet affects the rate of transpiration absorption of water from soil is directly influenced by many factors like aeration in the soil water temperature etc the soil condition उपरे मध्य transpiration rate increase हब depends depend then we see plants factor the plant factor rate of transpiration depend effect then area first area of transpiring surface a plant with large transpiration area so more transpiration than the plant with smaller transpiring area त आप DC term सोनी थिवे evaporation जधी evaporation मध्य area surface एरिया जदी अधिक है evaporation अधिक ही थाई ठिक हची आप जदी surface area less evaporation मध्य slowly ही थाई जिम थिकly suppose this floor आपन बढ़ चटाण अची floor जो रची आपन ताव परे वाटर पकेले जोदी सेटा सार्कुलेट हेगला सब्वो आडे दन सेटा जल्दी सिग्र माने इभापुरेट हाब आउ जोदी गोटे प्लेस रही से वाटर रहीला थिसेडा इभापुरेट हेबापाई बूर टाइम लागी बाँ तो आमे कान करू पाणी जोदी वाटर जोदी गोटे जागारे गोटे जागारे किछी वाटर सपोज पड़ी गला तो आमे कान करू तको फडरे एभापुरेट सिग्रह हाबा तो ठीक सेमति एरिया उपरेट डिपेंड करी जोदी एरिया लाजर हेला तो आउ एरिया जोदी स्माल हेला तो ठाण्स्पिरेशन रेट डिक्रीज हाबा तो ठीकनेस अब क्यूटीकिल The rate of transpiration depends on the thickness of the cuticle आमें cuticle ले transpiration रे देखी थीले जदी cuticle thin हला देन transpiration अधिक हबाँ Cuticle जदी thick हला देन transpiration rate decrease हबा एप्लांट वी thin layer of cuticle so more transpiration Then next Location of stomata The stomata रो location उपरे मध्य रेट of transpiration depend कोरू छी The rate of transpiration is reduced If stomata or sunken deep and minimizes direct contact with the environment Transpiration reduce हबा in sunken stomata ठीक हची जड़ा में देखी ले जीरोफाइटिक प्लांट रे Then rate of transpiration increase if stomata distributes superficially Stomata जदी सब वाडे distribute हई की हची Then rate of transpiration increase हबा आव जदी stomata sunken हची Then transpiration rate decrease हबा Then number of stomata Plant parts with large number of stomata show more transpiration The stomata अधिक अधिबा rate of transpiration increase हबा Then root and shoot ratio In the ratio of dry weight of root biomass to dry weight of shoot biomass A high root shoot ratio increase जदी root shoot ratio high रहिला Then rate of transpiration increase हबा While low ratio decrease the rate of transpiration तो अधिकी ही concept थीला आमें देखे लिए about transpiration Transpiration कहा कू कहीबा कहीं की ही थाए transpiration ठीक हची Then types Types रे थीला stomatal Then cuticular Then lenticular Then आमें देखे ला factor Factor रे रहिछी environmental factor And plants factor तो आसा कुणशी आपना बुझी पारी थी वे ही सबो यहाँ परे आमें यार MCQs देखीवा तो एटाता मूँ बहुत काम टाइमेर यार Notes prepare कोरी थीली अन्य सबू जो चेप्टर हईची Byology रहिए सेही सबूर Notes prepare हुँछी Once prepared ही गला तो आमें यार डिसकासन करने बाए यार तो बहुत सट अची मुझी देखी ली बूक रे ते डिटेल्स रे नाही जहाँ भी देखी अबाउट रांस्पोर्टेशन देखी तो सेथी पाई मुझी भाबी ली आमें ठीके डिसकासन करे दाबाए तो आमें MCQS प्राक्टिस करी बाए जदी आपनांको क्लास्टी भले लागी ले देन कमेंट करी जाने बाए चलना तो आमें MCQS डिसकासन करने बाए Question is Loss of water from plant in the form of water vapor is called Option A. Surface tension B. Cohesion C. Ascent of shape D. Transpiration Correct answer is आमें देखी ले Loss of water from plant in the form of water vapor is called Transpiration Option D is the correct answer Next Mark the one which is not the form of Transpiration तो form किंबा ताइपस ताइपस रामें देखी दिले Transpiration mainly three types First is Stomatal Transpiration Then Cuticular Transpiration Then Lenticular Transpiration ताइपसन A. Radial B. C. Cuticular C. Lenticular D. Stomatal Not Not पचर इजी ताइपसन A. Is the correct answer Radial Transpiration Then Next Which of the following statement is not true regarding the cuticle of the plant Option A. R. G. Wax-like covering of lips P. R. G. CUTIN is the principal substance C. R. G. Polymer of Long ten luc彙 Fetty Acid D. R. A. ا fuss It is mainly compost of the only cutina ता बोथ उपर जो तिनो washed option A, B and C correct हो छी Option D. R. रहे दाईची It is mainly compost of only cutina The only cutina नो नुहे बोथ wax and cutina रही थाए ता अपसन D. is the correct answer. जहतु not पचारीची, option D is the correct answer. Next, what are lenticels? Option A रहाची, epidermal structure, B रहाची, wax layer of leaves, C रहाची, opening in the bark, D रहाची, channel to the transfer water. The correct answer होची, option C, lenticels are opening in the bark. Next, Stomata X as targar operator valves, तो एडा पचारीची, statement is true or false. This statement is true. Next, how much percentage of total transpiration is done by stomata? Option A रहाची, 5 to 10%, B रहाची, 90%, C रहाची, 1 to 5%, D रहाची, 60%. The stomatal transpiration, transpiration stomata थ्रूरे 90% ही थाये. Option B is the correct answer. Then next, mark the one which is not the characteristics of guard cell. So, this is the correct answer. Option A रहाची, थिक्क्यान इनर वाल, B रहाची, connected end to end, C रहाची, does not have chloroplast, D रहाची, radial mycelation. So, correct answer होची, option C, does not have chloroplast. तक गाड़ सेल रमध्यों क्लोरोप्लास रही थे तो एटे रोंग अच्छी नेक्स्ट अठ्छा नमबर Which light modulus osmo regulation of guard cell Option A green lights, B orange light, C red light, D red light, D red light तक करेक्ट एंसर होची option D, blue lights Blue lights modulate osmo regulation of guard cell नेक्स्ट What is guttation? Option A, exodation of gylem shape, B root pressure, C radial moment, D field capacity Correct answer is option A, exodation of gylem shape Next Name the specialized pores from where guttation takes place Option A, stomata, B hydathorce, C guard cell, D lenticel Correct answer is option B, hydathorce Next Last questions Which of the following statement is incorrect for transpiration? Option A, it occurs by stomata, lenticels and cuticle Option B, water comes out as water vapor It occurs in all plants, D, root pressure is involved Option A, B, C, 3D, correct होची, but D होची, incorrect Root pressure involved ही न थाए Water transportation, water transportation, root pressure involved ही थाए Not in transpiration Option D is the correct answer एई थेला, total questions, आवतर concept तो आसकोरी छी, अपणांको class T पसंदासी थी बाजदी class T भला लागी ला Then comment करी आपणा निश्या जणाई बे और जदी वीडियो पसंदासी ची वीडियो कु लाइक करी बे चैनल कु सब्सक्राइब करी निचरा फ्रेंड मानका सहिता सेयार करी बे खुब सिगर आमें अन्या सबु क्लास मध्या डिसकासन करी बा So, thanks for watching, keep learning